सिरसा तेज़ की सभी वीडियो देखने के लिए पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
कल दोपहर के बाद ज़्यादा बढ़ा पानी। नमस्कार, स्वागत है आपका सिरसा तेज वेब चैनल में। मैं हूं प्रमोद और इस समय वीडियो जर्नलिस्ट सुरेंद्र दत्त के साथ मौजूद हूं सिरसा ज़िले के गांव बुढ़ाभाना में। और जैसा कि जब भी घग्गर नदी का जल स्तर बढ़ता है तो हम आपको ले आते हैं घग्गर नदी पे। आपको दिखा रहे हैं तस्वीरें कि कल दोपहर तक जो घग्गर नदी का जल स्तर है वो काफ़ी कम था और दोपहर बाद जो है जल स्तर है बढ़ गया है। लगभग ऐसे कह सकते हैं कि घग्गर नदी है उस वो लगभग आधी हो चुकी है, आधा पानी उसमें आ चुका है। लगातार बहत्तर घंटे से अधिक का समय हो चुका है, रुक रुक के बरसात हो रही है पंजाब के इलाकों में, हिमाचल में, तो उसी का जो असर है वो यहाँ सिरसा में देखने को मिल रहा है। घग्गर नदी का जो जल स्तर है लगातार बढ़ रहा है। जब जब भी जल स्तर बढ़ता है तो घग्गर नदी के दोनों तरफ जो गांव बसे हुए हैं उन गांव में रहने वाले किसानों की चिंता है वो बढ़ जाती है। चिंता दो तरह से बढ़ती है, क्योंकि कुछ गांव तो ऐसे भी हैं जो बिल्कुल घग्गर नदी के तट पर बसे हुए हैं। उन गांव, वो गांव ऐसे हैं जो पहले भी बाढ़ का जो है दंश झेल चुके हैं। उन बाढ़ प्रभावित गांव है वो, जहां जब भी घग्गर नदी जो पानी है वो ऊपर आ जाता है तो गांव में पानी घुस जाता है। इसके अलावा कुछ गांव ऐसे भी हैं जहां किसानों की ज़मीन है वो घग्गर नदी के बिल्कुल पास लगती है। जब भी घग्गर नदी का पानी ओवरफ्लो होता है तो उन खेतों में पानी चला जाता है। दूसरे दिखाऊंगा मैं आपको तस्वीरें कि धान की फसल है। सिरसा में पिछले बहत्तर घंटे से लगातार हो रही बरसात से फसलें प्रभावित हो रही हैं और घग्गर नदी का जो जल स्तर बढ़ रहा है उसी को लेकर के भी किसान है चिंता में है। घग्गर नदी के बांध पे इस समय मैं मौजूद हूँ और मल्लेवाड़ा से लेकर के बुढ़ाभाना का जिक्र करें तो ये सरकारी बांध नहीं है, किसानों ने अपने स्तर पे ये बांध है वो बनाया हुआ है। लगातार जब भी बारिश होती है तो इस बांध में कटाव हो जाते हैं। जब भी पानी ऊपर आएगा तो सीधे तौर पे ये कह सकते हैं कि पानी है वो गांव में घुसने में पानी को कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि बांध है वो बिल्कुल ख़राब हो चुका है। सिंचाई विभाग बेशक अलर्ट होने की बात कर रहा है, लेकिन सिंचाई विभाग के प्रबंध है वो यहाँ नज़र नहीं आ रहे हैं। ना यहाँ लाइट की व्यवस्था की गई है, ना जो मिट्टी से भरे हुए बैग है उनकी व्यवस्था की गई है, मिट्टी भी नहीं डाली है। किसानों का कहना है कि पिछले सात से आठ साल तक जो है का समय बीत चुका है, लेकिन मिट्टी यहाँ नहीं डाली जा चुकी है। हम आपको बताएं कि घग्गर नदी है वो पंजाब के रास्ते से सिरसा में प्रवेश करती है, चाहे हम बात करें सरदूलगढ़ की, और वहाँ से लेकर के सिरसा के दो से अधिक दर्जन जो गांव हैं ऐलनाबाद तक वो पड़ते हैं इस घग्गर नदी में। नब्बे किलोमीटर का जो डिस्टेंस है, नब्बे किलोमीटर की दूरी है घग्गर नदी की, जो यहाँ सिरसा जिला में गुजरती है, और सत्तर से अधिक जो गांव हैं।
जो घग्गर नदी से प्रभावित है। हम आपको बताएं कि इससे पहले भी चूँकि 2010 में जो है बाढ़ आई थी घग्गर नदी में, जो सबसे बड़ा नुकसान हुआ था, उस समय करीब 70 गांव है वो बाढ़ से प्रभावित हो गए थे। 70 गांवों में जो है वो नुकसान हुआ था। इसके अलावा तैंतीस हज़ार हेक्टेयर जो फसल है वो पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी। रानिया क्षेत्र के कुछ गांव ऐसे भी थे जिन गांव की जो सड़कें हैं वो भी बह गई थी पानी में, सड़कें दोबारा बनानी पड़ी। 2010 से पहले उन्नीस सौ पचानवे में जो है बाढ़ आई थी, घग्गर नदी में पानी के कारण जो है गांव में पानी घुस गया था। उससे पहले हम उन्नीस सौ तिरानवे की बात करें और उससे पहले उन्नीस सौ अट्ठासी की, उन्नीस सौ अट्ठासी में घग्गर नदी में बांध आई थी तो उस समय जो भारत के प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी, वो भी यहाँ सिरसा आए थे जायजा लेने के लिए बाढ़ का। और लास्ट टाइम मैं आपको बताऊं कि 2010 में भी मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा है वो फरवाई गांव में आए थे, जब फरवाई गांव पूरी तरह से डूब चुका था पानी और स्कूल जो है उसमें भी पानी भर गया था, स्कूल कई दिनों तक के लिए बंद कर दिए गए थे। घग्गर नदी का जो ये इलाका है, खास करके बुढ़ावाना गांव में, यहाँ जिला प्रशासन ने एक जो किश्ती है वो उपलब्ध करवाई हुई है, क्योंकि जब भी घग्गर नदी में पानी आता है तो दोनों गांव का जो संपर्क है वो बिल्कुल टूट जाता है। दूसरी तरफ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये फरवाई कला और फरवाई खुर्द गांव पड़ते हैं। दूसरी इस साइड जो है बुढ़ावाना, मल्लेवाड़ा, किराट कोटरी, ये तमाम सारे गांव हैं। यहाँ के लोग हैं जो सिरसा शहर में जाते हैं, चाहे पढ़ने की बात करें हम, स्टूडेंट्स की बात करें या कोई जो नौकरी करने वाले जो लोग हैं या महिलाओं की हम बात करें, तो किश्ती के रास्ते से ही जो लोग हैं वो सिरसा पहुंचते हैं। ये एक इनका संसाधन है, ये कह सकते हैं कि एक जो है लंबे समय से जो है प्रशासन ने यहाँ एक कश्ती है वो मुहैया करवाई हुई है। और जो पिछले लंबे समय से जो किश्ती चला रहे हैं वो भी काका हमारे साथ है, क्योंकि इससे पहले भी हमने आपको एक ग्राउंड रिपोर्ट दिखाई थी घग्गर नदी को लेकर के, तो इनसे बातचीत हुई थी। मैं जब इस गांव में आ रहा था तो इन्होंने मुझे पहचान लिया था। पहचानने का कारण ये भी था क्योंकि घग्गर नदी के जिस इनके पास जो पहले किश्ती थी उनमें काफ़ी सुराख हो चुके थे और पानी जो है उस किश्ती में भर आता था। इन्होंने कहा कि आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जब ये खबर चली तो जिला प्रशासन ने इनको दूसरी किश्ती मुहैया करवा दी। अब किश्ती में किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। जी, क्या लग रहा है, कल कितना पानी था, आज कितना पानी बढ़ा है?
काफ़ी पानी बढ़ चुका है, कल तो कभी कम कम था पानी, काफ़ी बढ़ गया पानी, पौनी नाली हो चुकी है।
जी, अच्छा, तो क्या लगता है आपको
हाँ, खतरा हो सकता है।
खतरा हो सकता है? जी, बरसात है।
हाँ, जैसे बरसात है। हाँ।
हम आपको बताएं कि आ, लगातार जो बरसात को लेकर के है अलर्ट जारी किया गया है हिमाचल सरकार की ओर से भी और जो पंजाब सरकार की ओर से, चूँकि पंजाब में भी काफ़ी बरसात है, हरियाणा में भी हम बात करें तो हरियाणा का जो ये हिस्सा है, चाहे एनसीआर की बात करें, चंडीगढ़ में भी पानी घुस गया है, ऐसा कल सोशल मीडिया पे खूब चर्चाएं थी। और ये सिरसा का जो इलाका है घग्गर नदी के साथ सटा हुआ, कहीं ना कहीं घग्गर नदी का जो पानी बढ़ रहा है तो किसानों की जो चिंता की लकीरें हैं वो भी साफ नज़र आ रही हैं। काफ़ी जो प्रबंध है प्रशासन की ओर से वो पूरे नहीं हैं और लगातार जो किसान हैं पिछले कई सालों से जो है मांग कर रहे हैं प्रशासन से कि इस बांध पे मिट्टी डलवाई जाए। किसानों किसानों का हर साल जो है नुकसान होता है जब घग्गर नदी का पानी है जो बाहर आता है। और ये भी कह सकते हैं कि किसानों ने अपने स्तर पे जो है ये बांध है बना रखा है, सरकारी बांध नहीं है। और जब भी किसान यहाँ ठिकरी पैरा लगाते हैं तो उनको तमाम सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। चाहे हम बात करें कि इस जो बांध पे हैं किक्कर हैं जिनके जो सफाई नहीं होती, झाड़ झंकाड़ है उगा हुआ है, जो किसानों के जो पाँव में रात को है कांटे हैं वो चुभ जाते हैं। हमारे साथ इस समय इस पूरी तमाम जानकारी के लिए मौजूद है गांव बुढ़ावाना के निवासी हैं, हम इनसे चर्चा भी करते हैं, किसान भी हैं और इनका इनकी जो ज़मीन है वो भी इस घग्गर नदी के बिल्कुल नज़दीक लगती है। जी, क्या नाम आपका?
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ।
ਜੀ।
ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਜੀ 10 ਏਕੜ ਘੱਗਰ ਨਦੀ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬੰਨ੍ਹ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆ ਪੈਂਦੀ ਆ।
ਜੀ।
ਤੇ ਸੋ ਪਰਸੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਿ ਜੋ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਰਾਹੀਂ, ਜੋ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਪੰਜਾਬ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਸਾਤ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਕਾਰਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਬਾੜ੍ਹ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ, ਬਲਾਕ ਦੇ ਦੇ ਵੀ ਜੋ ਮ- ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਬੰਨੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਮੁਆਵਜ਼ਾ ਕਰਨ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਿੱਕਰਾਂ ਨੇ ਕੰਡਿਆਂ ਵਾਲੀਆਂ, ਉਹ ਪੱਟੀਆਂ ਜਾਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ, ਜੇਸੀਬੀ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਪੱਟੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਵੈਸੇ ਉਹਨੂੰ ਪੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਕੰਡੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ। ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਰਾਤ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖਣੀ ਆ, ਹੁਣ ਟੁੱਟ ਜੇ ਪਨ- ਪਾਣੀ ਤੇ ਮਤਲਬ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਪਾਣੀ ਟੁੱਟਿਆ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਫਾਈ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇਸੀਬੀ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਕੁਝ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਉਹ ਚੱਕ ਕੇ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਮਿੱਟੀ ਪਾਈ ਜਾਵੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਬੈਗ ਨੇ ਸੀਮੈਂਟ ਦੇ ਗੱਟੇ ਹੈ ਉਹ ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਹੈ ਬਾਹਰ ਦੇ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਜ- ਪਹਿਰੇ ਵਾਸਤੇ ਲਾਈਟ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਹੋ ਜੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਥੇ ਲਾਈਨਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਨੇ ਪਾਸੇ ਬਿਜਲੀ ਦੀਆਂ ਤੇ ਪਰ ਉੱਥੇ ਮਤਲਬ ਬਲਬ ਵਿਛਾਏ ਜਾਣ ਤੇ ਮਤਲਬ ਲਾਇਆ ਜਾਵੇ। ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਸਹਾਇਤਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਿਲ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
जी, thank you. ये थे मेरे साथ किसान जिन्होंने कहा कि सिंचाई विभाग ऐन मौके पे आकर के जल्दबाजी में तमाम सारे प्रबंध करता है ताकि उस समय कुछ भी नहीं हो पाता, किसान है वो पूरी तरह से तैयार नहीं हो पाते। इससे पहले जो है सिंचाई विभाग है लगातार ये कहता रहता है कि अभी कोई खतरा नहीं है, अभी कोई खतरा नहीं है, लेकिन किसान ये कहते हैं कि बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा जब ये पूरा पानी है गांव में घुस आएगा। हमारे साथ आप लगातार बने रहिए, क्योंकि किसान है वो लगातार प्रशासन से अपील कर रहे हैं कि इस घग्गर नदी की सुध ली जाए। लंबे समय से इसमें मिट्टी नहीं डाली गई है और बांध है वो भी उसको मजबूत नहीं किया गया है। इसके अलावा सफाई व्यवस्था भी कुछ भी नहीं है, सफाई नहीं की गई है और लाइट का भी प्रबंध नहीं किया जा चुका है। लगातार हम आप दिखा रहे हैं तस्वीरें, क्योंकि लगातार पीछे भी हिमाचल और पंजाब में जिस तरीके की बारिश है और इसके अलावा जो अ, मौसम विभाग के वैज्ञानिकों का मानना है कि इस बार जो है मानसून की जो बरसात है, जो रिकॉर्ड टूट टूट चुके हैं हरियाणा के, हम बात करें तो अगर बरसात ज़्यादा होती है तो निश्चित तौर पे घग्गर का नदी का जो जल स्तर है वो भी बढ़ेगा और घग्गर नदी का जल स्तर बढ़ेगा तो आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आसपास के करीब जो दो दर्जन से अधिक गांव हैं वो बिल्कुल जो है खतरे के जो है खतरे पे जो है बस रहे हैं। वो ये कह सकते हैं कि जो किसानों को इस पूरे मामले को लेकर के खतरा है वो नजर आने लगा है। हमारे साथ आप लगातार बने रहिए सिरसा तेज़ के लिए। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर ये वीडियो आप फेसबुक या ट्विटर पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।